हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ fish parwal aloo curry की रेसिपी शेयर करूंगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को हिट कीजिए ताकि मेरी रेसिपी आपको मिल जाए अपलोड होते ही। इस रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे हाफ के जी परवल को अच्छे से पील करके इसी तरह काट के वॉश कर लिया है और तीन मीडियम साइज आलू को पील करके इसी तरह काट के वॉश कर लिया है। ये रेसिपी बहुत ही इजी एंड सिंपल रेसिपी है, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। और आठ पीस कातला फिश को अच्छे से फ्राई करके रखा है। फ्राई करने के पहले इसको नमक और हल्दी पाउडर मिक्स करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैरिनेट करके रखा था। फिर उसके बाद रिफाइंड ऑयल में फ्राई किया है। आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल में भी फ्राई कर सकते हो, चाहे तो इसके बदले में रोहू फिश भी यूज कर सकते हो। एक पैन में टू टीस्पून रिफाइंड ऑयल डाल के गरम कर लूँगी। अब इसमें काटा हुआ आलू डाल दूँगी। इसमें डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से फ्राई कर लूँगी। इसको इसी तरह मिक्स करते हुए अच्छे से फ्राई कर लूँगी। पोटैटो अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब इसको साइड में रख देंगे। सेम पैन में और थोड़ा रिफाइंड ऑयल डाल दूँगी। अब इसमें परवल डाल दूँगी। साथ ही डाल दूँगी थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसको मिक्स करते हुए अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। सेम पैन में और एक टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डाल के गरम कर लूँगी। अब इसमें हाफ टी स्पून जीरा डाल दूँगी। जीरा को थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लूँगी। अब इसमें स्लाइस करके काटा हुआ एक छोटा साइज ऑनियन डाल दूँगी। ऑनियन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऑनियन फ्राई हो गया। अब इसमें हाफ टी स्पून लहसुन पेस्ट डाल के अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अब इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ पोटैटो और फ्राई किया हुआ परवल। अब इसको मीडियम टू हाई फ्लेम में एक से दो मिनट के लिए इसी तरह मिक्स कर लूँगी।
अब इसमें डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून के आसपास लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर को ज़्यादा या कम भी कर सकते हो। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। अब जब तक ना इसमें से ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक इसको इसी तरह मीडियम टू लो फ्लेम में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरी रेसिपी आपको मिल जाए अपलोड होते ही। मिक्स करने के टाइम इसमें एक हरी मिर्च को इसी तरह मिडिल से काट के डाल दूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च को ज़्यादा या कम भी कर सकते हो। इसको पाँच से छः मिनट टाइम लेके मीडियम टू लो फ्लेम में इसी तरह अच्छे से मिक्स कर लिया है। ऑयल भी छोड़ दिया। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से गर्म पानी डाल दूँगी। अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसको ढक्कन लगा के बॉयलिंग स्टार्ट होने तक हाई फ्लेम में पकाना है। बॉयलिंग स्टार्ट हो गया। अब इसमें फ्राई किया हुआ फ़िश डाल देंगे। अब इसको ढक्कन लगा के लो फ्लेम में परवल आलू अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाना है। चार से पाँच मिनट के बाद ढक्कन निकल के चेक कर लेंगे परवल आलू अच्छे से सॉफ्ट हुआ कि नहीं, और फ़िश को पलट देंगे। आलू सॉफ्ट होने में और थोड़ा बाकी है। अगर नमक की ज़रूरत हुआ तो इस वक्त इसमें नमक डाल के मिक्स कर लेंगे। अब इसमें और एक हरी मिर्च डाल दूँगी। आप हरी मिर्च को पहले डाल सकते हो। अब इसमें फिर से ढक्कन लगा के आलू अच्छे से सॉफ्ट होने तक लो फ्लेम में पकाना है। सब कुछ अच्छे से पक गया है। अब इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल के मिक्स कर लेंगे। इस वक्त जीरा पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हो। अब इसको ढक्कन लगा के गैस का फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसको पाँच से छः मिनट के लिए स्टैंडिंग टाइम में रखने के बाद इसको डिश आउट कर लूँगी। अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया। आपको और थोड़ा ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप पानी डालने के टाइम थोड़ा ज़्यादा पानी डाल सकते हो। अब इसको डिश आउट कर लूँगी। अब इसको गर्मा गर्म सर्व करना है राइस, रोटी या अपने मन पसंदीदा डिश के साथ। Thanks for watching.